यह Bible in One Year का हिंदी प्रक्रण है दोसो, चहुतरवा दिन, कैसे एक आशीश देने वाले मशीन बने? क्या आप कभी आश्चरे करते हैं, कि क्या आपके आसपास के लोगों के जीवन में एक अंतर पैदा कर सकते हैं? एक बार मैंने The Secret Millionaire नामक एक TV शो का एक धारवाहिक देखा, केविन ग्रीन एक गुप्त अरपती ऐसे लोग उदेश्चियों को खोचते थे, जिनहें मदद मिल पाए उनके द्वारा प्रदान की जाने वाली आर्थिक मदद से, उन्होंने लगभग 60,000 पाउंड दिये, ऐसे लोगों को जो बेघर, नशे में फसे, किशोर और अपंग बच्चों के साथ काम करते थे, इन सभी लोगों की प्रतिक्रिया गहराई से छू लेने वाली थी, वे बहुत आभारी थे और जिस उदेश्चि के लिए वे काम करते थे, उसे महान लाब पहुचा, वे आशिशित हुए और दूसरों को महान आशिश देने में सक्षम हुए, किन्तु प्रोग्राम का सबसे दिल्चस्प पहलू था, केविन ग्रीन में बदला पद, उन्होंने एक नए तरीके से दूसरों को आशिश देने के आनंद का अनुभव किया था, उन्होंने कहा कि इसके परिणाम स्वरूप उनका जीवन बदल गया, इश्यो के वचन सच है, लेने से देना अधिक धन्य है, प्रेरितों के काम 20 का 35 सेंट पीटर ब्राइटन के पादरी आर की कोट, चर्च को एक आशिश मशीन कहते हैं, मसीहों के रूप में हम यही बनने के लिए बुलाए गए हैं, चर्च के रूप में और एक व्यक्ति के रूप में और आप सच में एक आशिश मशीन बन सकते हैं भजन सहीता, 115 का 12 से 18, परमेश्वर आशिश मशीन हैं, यहां आपके जीवन पर परमेश्वर की आशिश है, जो आपको दूसरों के जीवन में एक अंतर पैदा करने में सक्षम बनाती है परमेश्वर सारी आशिश के श्रोत है, उन्हें आपको आशिश देना पसंद है भजन सहीता के लेखक बार बार इसे दोहराते हैं, लगातार पांच बार वह बताते हैं कि कैसे परमेश्वर हमें आशिश देंगे परमेश्वर सिर्फ अरपती नहीं है, वह स्वर्ग और प्रत्वी के निर्माता है, स्वर्ग प्रत्वी का है, उनकी असाधारन उदारतास में प्रत्वी दी गई है परमेश्वर आशीश देने से प्रेम करते हैं आशीश के लिए उचित उत्तर है आभार व्यक्त करना हम लोग यहा को अब से लेकर सरवदा तक धन्य कहते रहेंगे यहा की स्तुति करो परमेश्वर की स्तुति हो परमेश्वर मैं कभी भी आपकी परियाब तुस्तुती नहीं कर पाऊंगा आपने मुझे मसी में सभी आत्मिक आशिशें दी है नया नियम, फिलिपियों 2 का 12 से 30 दूसरों के लिए एक आशिश मशीन बनिये कैसे आप अपने आसपास के लोगों के जीवन में अंतर पैदा कर सकते हैं हम परमेश्वर के संतान हैं आप अपने स्वर्गी पिता की तरह बनने के लिए बुलाए गए हैं जिन्हें आशिश देना पसंद है आपके पास उत्तरदाईतु है कि अपने उधार पर काम करें यहाँ देखना कि परमेश्वर का अनुगरह आपके जीवन के हर शेत्र को प्रभावित करता है लेकिन परवेश्वर ही हैं जिन्होंने अपनी सुइच्छा निमित तुम्हारे मन में इच्छा और काम दोनों बातों के करने का प्रभाव डाला है बहुत से लोग अपने भविश्वर के लिए परमेश्वर पर भरोसा करने में अनिचुक हैं क्योंकि उन्हें डर है कि परमेश्वर उनसे वह करवाएंगे जो वह नहीं करना चाहते हैं या वह जीवन को खराब कर देंगे निश्चिती इन दोनों डर का कोई आधार नहीं है यदि आपकी इच्छा उनके प्रति समर्पित है तो परमेश्वर आपको वह करने की इच्छा देंगे जो करने के लिए वह आपको बुला रहे हैं यदि वह आपको गरीबों के साथ एक बुलाहट में बुला रहे हैं तो वहीं पर आपका हरदय होगा यदि वहाँ आपको सिखाने के लिए बुला रहे हैं तो वहाँ आपको सिखाने की इच्छा भी देंगे यदि आप उनकी इच्छा के प्रतिसमर्पित होंगे तो वहाँ अपने अच्छे उद्देश्यों को पूरा करेंगे आपके जीवन के लिए वहाँ अच्छा चाहते हैं यह आवश्यक रूप से सरल नहीं होगा लेकिन आप उनकी योजनाओं को और सुधार नहीं पाएंगे उनकी इच्छा आपको वहाँ उर्जा भी देती है जिसकी आपको जरूरत है वह उर्जा परमेश्वर की उर्जा है आपके अंदर एक उर्जा परमेश्वर ही है जिन्होंने अपनी सुधा निमित तुम्हारे मन में इच्छा और काम दोनों बातों के करने का प्रभाव डाला है पॉलूस एक आशिश मशीन बनने के आनंद को जानते हैं वह लिखते हैं हम काम बिना कुड़कुडाए और बिना विवाद के किया करो सब काम बिना कुड़कुडाए और बिना विवाद के किया करो ताकि तुम निर्दोश और भूले होकर तेड़े और हठीले लोगों के बीच पर मेश्वर के निस्कलंक संतान बने रहो जिसके बीच में तुम जीवन का वचन लिये हुए जगत में जलते दीपकों के समान दिखाई देते हो आपके पास अनंत सुविधा है कि आप लोगों को ना केवल पैसा लेकिन जीवन का वचन दे सकते हैं इससे बड़ा कोई आनंद नहीं कि आत्मिक रूप से अमरत लोगों को ईश्व के द्वारा जीवित होते हुए देखें इस समान के लिए पालूस आनंद के साथ अपना जीवन देने के लिए तयार है यदि मुझे तुम्हारे विश्वास रूपी बलिदान और सेवा के साथ अपना लहू भी बहाना पड़े तब भी मैं आनंदित हूँ और तुम सब के साथ आनंद करता हूँ वैसे ही तुम भी आनंदित हो और मेरे साथ आनंद करो फिर पॉलूस अपने दो मित्रों का उधारन देते हैं जिन्होंने दर्शाया की कैसे एक आशीश मशीन बनना है नमबर एक दूसरों में सच्ची दिल्चस्पी रखो तिमतियूस पॉलूस के नजदी की मित्र थे और अकसर उनके पत्रों में उनका उलेख किया गया है उनकी इमानदारी और सहायता इतनी महान थी की पॉलूस इसका वर्नन पिता के साथ एक पुत्र के समान करते हैं पॉलूस अपने मित्र की प्रशंसा करते हैं, वह इमानदार है और सच में तुम्हारी चिंता करता है। पॉलूस इसके तुलना स्वयम में रुची रखने के अभिशाप से करते हैं, यह कहते हुए क्योंकि सब अपने स्वार्थ की खोज में रहते हैं। तिमुतियूस एक आशीश मचीन थे, क्योंकि वह परमेश्वर की संतान की कुशलता में सच्ची दिल्चस्पी रखते थे। तिमुतियूस की दिल्चस्पी पूरी तरह से सच्ची थी, वास्तवी कुवस्तु, पॉलूस कहते हैं कि उसने सुसमाचार के कारे में मेरे साथ नमबर दो दूसरों के पक्ष में साहस दिखाईए इपफरुदितूस भी पॉलूस और फिलिप्पियों का एक इमानदार मेत्र था। वह उन लोगों की तरह थे जो जब बिमार होते थे तब बिमारी के द्वारा इतने चिंतित नहीं होते थे जितना की इस तथि के द्वारा कि वह शायद से अपने परिवार या मित्रों के लिए एक बोज बन जाएंगे। इस भाव का अनुवाद अधिकाधिक शाब्दिक रूप में अपने जीवन को दाव पर लगाने के रूप में किया गया है। आरंभिक कलीसिया में पुरिशों और महिलाओं का ऐसा समाज था जो अपने आपको जुवारी कहते थे जो बिमारों और बंदिग्रहों में कैदियों की सुधी लेते थे। कार्थज के बिशप सिप्रेन ने महामारी के दोरान उलेखनिय साहस दिखाया जब हर कोई बिमार और मृत्कों से दूर भाग रहा था सिप्रेन और दूसरे मसीही मृत्कों को दफना रहे थे। बिमारों के सेवा कर रहे थे और अपना जीवन दाव पर लगा कर शहर को पॉलूस को मृत्युदंड मिला था और वह बंदिग्रह में थे इसके द्वारा उन पर भी पॉलूस के समान दंड का खतरा मंडराता था। पॉलूस के लिए इपफवदितूस ने बहुत साहस दिखाया वह भी एक आशिश मशीन थे। परमेश्वर मेरी सहायता कीजिए कि हर काम बिना शिकायत या वाद विवाद के करूं और आज किसी को जीवन का वचन सुनाओं। पुराना नियम यरमिया दोका 31 से 4 के 9 तक परमेश्वर की आशिश से दूर मत जाईए। यदि याँ परमेश्वर के साथ एक नजदी की सम्मद में चलने की आशिश का बविश्वक्ता यरमिया लोगों को चिताते हैं कि परमेश्वर की और फिर जाओ परमेश्वर आपको आशिश देना चाहते हैं। यदि तु घिनावनी वस्तूओं को मेरे सामने से दूर करे तो तुझे आवारा फिरना ना पड़ेगा और यदि तु सच्चाई और न्या अशिश देना चाहते थे लेकिन वे उनकी आशिशों से दूर गए। यरमिया ने लोगों को परमेश्वर से मुड़कर जूटी मूर्तियों के पास जाने के खत्रे के बारे में चेतावनी दी थी। तो बहुत से लोगों को काटती और पहुचाती है। वे विश्वास घात बार बार परमेश्वर उन्हें लोट आने के लिए चिताते हैं। अधिक आपके हरदय में रुची रखते हैं। आप परमेश्वर के सामने ढोंग नहीं कर सकते हैं। यहुदा पूर्ण मन से मेरी और नहीं फिरा परंतु कपट से। परमेश्वर चिताते हैं यहवा के लिए अपना खतना करो, हाँ अपने मन का खतना करो। यहां तक की परमेश्वर आज मैं आपको वह सब देता हूँ, जो मेरे पास है, सयम, पैसा, संपत्ती और बाकी सब कुछ। आपका धनिवाद की आप मुझे आशिश देना चाहते हैं और मेरे द्वारा दूसरों को आशिश देना चाहते हैं। आज मेरे सहायता कीजिए कि मैं एक आशि होकर टेड़े और हटिले लोगों की बीच परमेशर की निश्कलंग संतान बने रहो, जिनके बीच में तुम जीवन का वच्चन लिये हुए जगत में जलते दीपकों के समान दिखाई देते हो, थोड़ा भी कुड़कुडाना नहीं चलेगा, और निश्कलंग होने की मामल में मुझे कुछ चीजों पर काम करना पड़ेगा, आज का वच्चन सब काम बिना कुड़कुडाएं और बिना विवाद के किया करो, फिलिप्यों 2 का चोधा